इतना जीविजोति संगती प्रस्थूत करते है टूप्टाइब हाललुया बोलो प्रभु येश्य मसी की जै सत्य का समय इस कारेक्रम में हम आप सब का हमारे उधार करता प्रभु येश्य मसी के नाम से स्वागत करते हैं हम ऐसी आशा करते हैं कि मार्च के महीने में आपने परमेश्वर की आश्यों को पाया है और सचमुच आपका जीवन अद्भूत कामों से भरा रहा होगा हम परमेश्वर का धनेवाद करते हैं कि परमेश्वर ने हमें ये अनुग्रे दिया ताकि हम 2019 के इस तीसरे अर्थात मार्च महीने में आप सबसे मुलाकात कर पा रहे हैं मार्च महीने की प्रतिग्या का वचन मर्कूस उसका दसवा ध्याई 27 वचन कहता है येश्व ने उनसे कहा मनुष्य से तो ये नहीं हो सकता परन्तु परमेश्वर से हो सकता है क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है मैं ऐसी आशा करती हूँ कि इस महीने में हर एक गीत हर एक अराधना और हर एक संदेश के द्वारा आपके जीवन में आपके परिवार में आपके व्यक्तिगत जीवन में आपकी सेवकाई में जितनी भी असंभवता है वो सारी असंभवताओं को परमेश्वर संभव में ब मैं आप सभी का धनेवाद करना चाहती हूँ आपकी प्रात्नाओं के लिए साथ ही आपकी सारी आर्थिक मदद के लिए जो आपने पिछले दिनों में हमारे लिए किया है साथ ही मैं ऐसी आशक करती हूँ यदि आप इस टीवी के कारिक्रम के दौरा परमेश्वर की आश्वर को पा रहे है तो आप लगतार हमारे लिए प्रात्ना करते रहे साथ ही यदि परमेशोर की आत्मा आपको अगवाई करता है तो आप हमारी मीडिया मिनिस्ट्री के लिए आर्थिक मदद को कर सकते है आर्थिक मदद को करने के लिए बैंक अकाउंट की साई जानकरी आपकी टीवी स्क्रीन पे दिखाई जा रही है यदि आप चाहते हैं कि हम आपकी लिए व्यक्तिगर्द प्रात्न करें और यदि आप अपनी गवाईयों को हमारे साथ बातना चाहते हैं तो स्क्रीन पी बिये गए मोबाईल नंबर के द्वारा आप हमसे संपर करें मैं फिर से यही आशाद करती हूँ कि आज के कारेकरम के द्वारा आज की सेवकाई के द्वारा परमेशवर आपको बहुत आयसे आशिश दे और जैसे प्रतिग्या कवचन कहता है कि परमेशवर आपके लिए सब कुछ संभव करेगा प्रभू आपको आशित करे, आए हम प्रातना करेंगे हे हमारे सरवशक्तिमान जीवित परमेश्वर, हम आपका धनेवात करते हैं पिछले फरवरी महिने में आपने हमें समहाला और आपने जसर कहा कि मैं तुम्हें अगभूत काम दिखाऊंगा वैसे ही आपने पिछले महिने में कई अगभूत कामों को हम सभी के जीवन में दिखाया है फिर से एक और बार प्रभू एक नई आशा और एक नई विश्वास के साथ हम 2019 के इस तीसरे मार्च के महिने में प्रवेश कर रहे हैं प्रभू एक अपके साथ जुड़ती जाएंगे प्रभू हमारे जीवन में आपके दौरा सब कुछ संभभ हो सके प्रभू आज की इस एपिसोड को हम आपके हाथों में समर्पित करते हैं आज की सेवकाई के द्वारा हमारे हरे एक दर्शिकों को आप आशिषित करें उनके जीवन में एक बदलाव को लेकर आए उनके जीवन की हर असंभवता को दूर करें उनके जीवन की हर निराशा को दूर करे, उनके जीवन की हर परिशानियों को दूर करे और आपके प्रतिग्या के वच्छन के दौरा आज हरे के रुदय को आप स्पर्श करे उनसे आप बाते करे और पिता परमेश अपने प्रतिग्या को उनके जीवनों में पूरा करे प्रभू आज के सत्य के समय के इस पूरे एपिसोड को हम आपके हाथों में समर्पित करते है प्रभू आप हमारे जीवनों को प्रभू आप आशित करे और हमारे जीवनों में प्रभू अपनी इच्छा को आप पूरा करे आगे का सारा समय, आज की सारी सेवकाई और आपके दास को भी हम आपके हातों में देते हैं हमारे जीवनों से केवल आपको महिमा मिले सारी महिमा आपको देते हुए प्रभु येश्यु की नाम से स्प्रात्ना को करते है आमेन सारी मिल्यां आपको प्रभु आपको देना प्रभु एजिन्तकी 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 दी है मसीने मुझे, ओ, दियाए मसीने मुझे, ओ, जिन्दगी, ओ, जिन्दगी पटक रहाता इस दुनिया में अकेला ही, अकेला आँखों में आदू, तूता हुआ दिल, छोड़ गए सारे अपने पटक रहाता इस दुनिया में अकेला ही, अकेला आँखों में आदू, तूता हुआ दिल, छोड़ गए सारे अपने सब सुनी मैंने एक आवाज ओ, आवाज मसीगी ए जिन्दगी, ए जिन्दगी तेरे दिये ही हुआ बलीदार मेरे प्रभू, मेरे मस्दिया तेरी क्रपासे पायाँ जीवन करू तेरी माइमा प्रसे एक और पर इस अद्बू सत्य के समय के लिए हम परमेश्यों का स्तुदी करते हैं हर सोंवार के लिए मैं परमेश्यों की स्तुदी और धनेवाद करते हैं आप सबसे मुलाकात करके मैं बहुत कुछ हो हमारी बड़े ही आनल की बात है हर सोंवार को परमेश्यों आपसे बात करते हैं परमेश्यों आपको आशीश देते हैं परमेश्यों आपको चुड़ाता हैं इस मार्च के मैने के लिए परमेश्यों की स्तुदी हो और आज रमार्ष महिने के दूसरे सोंबार में उसकी सारी आशिशों के लिए परमेशों की सुधी करते हैं परमेशों ने इस महिने में हमें एक सामर्थी पतिग्या को दिया है वो पतिग्या क्या है? मर्कुस उसका दस्वा भ्याय और उसका 27 वचर the Bible says everything is possible to God और मैं इश्वाण के लिए सब कुछ संभव है My dear friends मेरे प्यारे मित्रो इस महिने में ये महिना संभव का महिना है March का रथ है संभव है तीसरा महिना है तीसरा का अर्थ होता है तीसरे आग का अर्थ होता है वो ईश्वार्यथा है पुपत्र अपवित्रागमा परमिश्वर की ईष्वरियता यह महिने में आप ईष्वरियता की जीवन को पाएंगे इसका यह है संभथा का झीवन ऐसा हो सकता है बहुँन सा संभव ऐस संभव परिश्वरियता का जीवन आपको उजसानित करेगा, आपको परकाशथ करेगा, czego क्युआंक करेगा, तो कर अधर संभवता सर्था राद नें इकलेक्छा ना है, तार कि आधर संभवता में प्रविश करेगा, in your personal life, in your family, in your ministry, in your secular job, in your education life, in your business, everything is going to be possible, अब इस कितनक विश्वास करते हैं I believe strongly मैं मजबूती से विश्वास करते हैं कि ये मार्श को महिना संभवता का महिना Every situation will change हर परिस्थती बद जाएगी from impossible to possible अर संभवता से संभवता Praise God परमेश्र किस्तुती हो Based on this promise इस प्रतिक्या पर आधारिद 21 संभवता को संभव करता है इस संभवता को हम खोच करने वाले है और कौन सी ऐसी रुकामवते हैं जो संभव कामों को असंभव करते है पिछ्वे संभव को हमने जाना हमने सिखा की कैसे असंभव संभव हो सकता है कैसे फरमेश्र उसे संभव कर देता है इस संभव को कौन से इसे शेत्र है जहां हम हर संभव होनी वाली बातों को भी असंभव कर देते हैं 80% of the people of this world इस दुनिया के 80% प्रतिशत लोग वो असंभव वरसितियों में जी रहे हैं और यांक तक की वो बाते संभव भी है और बही लोग उन बातों को भी असंभव कर देते हैं विशेश करके परमेश्र की बच्चे वो बीमारी में रहते हैं वो करजों में रहते हैं वो कमजोरी में रहते हैं वो श्राप में रहते हैं बद इस महिने में मैं एक महान प्रकाश्चन को आपके सामने लाना चाहते हैं आपको देखना है कि आपका हपर है आपका नाम श्रीमान संभव होना चाहते हैं before we could pray and release the anointing इससे पहले कि हम अभी शेiva को उड़े ले this month we are going to study what are the areas हम देखने जार है कि कौँ से इसे शेतर है why we still live in impossible कि तो आज भी हम असंभाता में है what are the area makes us from possible to the impossible कौन सी असी बात है जो हमारे जीवें को संभाव से असंभाव कर देती we have to know this truth एकिस सत्य है, एकिस परिस्टिपियां है, एकिस रुकावटे है, जो संभव को भी अस संभव कर देती है, पहली बात, एकिस रहस्यों में से, मैं आज ती रहस्यों आप से बाठोंगा, हम पढ़ते हैं उत्पती, उत्पती उसका दूसरा अध्यार, उसका सोला और सत्रा वचन पढ़ते हैं, और यहवा परमेश्यों ने आदम को यह आग्या दी, तू वाटिका के सब गुक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, पर भले या बुरे के ग्यान का जो गुक्ष है, उसका फल तू कभी ना खाना, क्यूंकि जिस दिन तू उसका फ यहां एक बड़ा विज्ञान है, फिर से एक और बार हम पढ़ते हैं, और यहमा परमेश्यों ने आदम को यह आग्या दी, यह काफी है, बाइबल साथ तरीके से कहती है, यह परमेश्यों ने पहले मनुश्य को आग्या दी ताकि वह उसका पालन करे, और पहला जो मनुश् पहला जो विक्ती था, वह संभवता के साथ रचा गया, I will give you a new name to Adam, मैं आदम के लिए नया नाम दोँगा, Men of Pustle, वह संभवता का विक्ती, Hallelujah, God gave him everything, all the power, all the authority, all the authority, all the majesty, all the majesty, he was living with God, वह परमेश्यों के साथ रह रह रहा था, He was working with God, He was working with God, the first creation, पहरी सुष्टी, God made him possible, he was able to give the names to all the flowers, animals and the fruits, वो इस योक्य था कि वो सारे प्राणियों को, सारे जानवरों को, सारे फलों को नाम देता था, यहां से सुनियेगा, Adam was a man of possible, God gave him all the wisdom, और मेशन उसे सारी वुदी दिया, सारा ज्यान दिया, सारा समझ दिया, और वो बहुत ही संभव था, और उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं था, और दुख एक बड़ी दुख की बाद, आप कोई बाद समझ ना है, यहां संभव परिशितियों से गुजरते हैं, इस संभव के बाद लग्जयान में, कौन से इसे शेत्र हैं जो संभव बातों को भी असंभव कर देते, यहां आप बहुत कटिनाईयों को महसूस करते, आपकी पढ़ाई लिखाई में, आपकी आतिकवतों में, आपकी सेवकाई में, आपकी कलीशया में, आपकी परिबार में, आपके बचों की जीवन में, आपके पती के साथ, आपकी पत्नी के साथ, क्यू परिश्टितिया असंभव है, सुनियेगा, पहली रुकावर पहली असंभव बड़ कि जो असंभव है वो असंभव हो जाए परमेश्वर ने आदम की रश्टा बड़ी संभवता की साथ की परमेश्वर ने उसे आग्या दी आपको बहुत सावधान होना है और पहले आदम को पहले पुरुश आदम को परमेश्वर ने आग्या दी तकि वो उस आग्या को मा रही के नुसाद शड़ी यह परमेश्वर की राहों मती बड़े की से यह उपीत नहीं कि कि आदम और चादर अता करे He will worship more He will do ministry more that was not the plan यह परमेश्ट की ओजड़ना नहीं वो दिन जब आदब ने परमेश्वर की आग्या का पालन नहीं किया, वो असंभवता में बदत कही और कितने ही दुक्की बात है, पहला रहस है, पहली परिष्टिपी, वह इन गो त्रू आप बहुत सारी असंभवता से गुजरते हैं, यहाद कि हमारा परमेश्वर तो पढता का परमेश्वर है, हम कलिसये अजाते है, हम हर दिन प्रातना करते हैं, हम बाइदर को पढ़ते हैं, पर सो मास्दे की शनिवाहर तर इपक्षान हो तक अँभू तो अँपक्षा है maybe will but pot able अग्या का पालन नहीं करता, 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 अग्या आपक्ता का पहरा शेत्र वह है आग्यार नामाना मेरे प्यारे बच्चों, जो सत्य की समय को सुन रहे हैं आपकी आपक्ताव के लिए वह कारण है आग्यार नामाना Man always disobey to the three things, express the church, the believers, the pastors, the leaders, the families, why they disobey? They disobey to the three things, number one, to the word of God, number two, to the spirit of God, number three, to the servant of God, के दास की आग्या, as a prophet, I want to promise you, you are the reason for your impossibilities अपनी असंभवताओं के लिए आप ही जिम्मेदार, because where there is a disobedience, to the world, to the spirit, to the spirit, to the servant, और दासों के प्रती, वहां तो हर संभवता असंभव हो जाते, आपकी संभवतमाई भी असंभवतमाई हो जाते आपका संभव स्वास्त भी असंभव स्वास्त हो जाते, you are the reason, you made your life to be disobedient, क्योंकि आपने अप्र जीवन में आग्या को नहीं मान, पर इसंभव खो, एक बविशोपता होने के नारा, वापस आए ले, आपका स्वास्त भी असंभवतमाई हो जाते, अपने असंभवताओं में ग्रहें करें, मैं आपके लिए बविश्वानी करता हूं, असंभवता जो है, संभव होगी अनाग्या कारिता जो है, वो आग्या कारिता में बदलेंगे, अर्षन जब अनाग्या कारिता को आप आग्या कारिता में बदलेंगे, उसे बविश्वानी के रथे हर एक असंभवता बदल चाहिए, पहला शेत्र है, क्यों जो संभवता है, वो असंभव हो जाती है, आग्या ना मानने के वचे से, ॐ इसलिए पहले चुम परमेश्वर के राज्ये तुम्हें पैमेश्वर के राज्य sabem से सब वस्तुवें भी तुम्हें मिल जायेगी दूसरा कौन सा ऐसा शेत्र है जहाँ पर संभव होने वाली बाते असंभव हो जाती पहला होता है अनाग्या कारिका दूसरा कारण है हम अनादर करते है Bible कहती है पहले तुम उसके राज्ये और उसकी धार्मिता की खोच करो बड़े ध्यान से सुनियेगा Bible कहती है पहले वही वस्तान है क्यों कई भारती बारती विश्वासी बारती पास्वासी कई परिवाद वो कई असंभवताओं से गुजरते है उनके लिए असंभव को संभव करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि बारती विश्वासी को नहीं दते है सुनियेगा कर दो विश्वासी की से अच बात कर रहा है विश्वासी क्यों था वर असंभवता कर रहा है आप कोई बास समर्ना, मत्य उसका चत्वा ध्याय का थेती सवचन कहता है, पहले, सीख थे किंदम अब परमेश्र के राज्य की खोच करो, क्या आप पहला स्थान दे रहे हैं, मुझे बविश्वानी करने करें, जो आप परमेश्र को पहला स्थान देते हैं, वहाँ जीवन सबसे उत्व होता, Hallelujah, उत्यम स्थान क्या है, हर एक असंभव ताशंभव हो जाएं, तोवे महीने कलिए हमारा संदेश क्या है, इमपसिब तोप उसंभव होगा, बन्त विश्वार को, हर एक असंभव संभव होगा, आप पर बास समझना है तूस्रा शेत्र आप पर बास समझना है जब आप परमेशों का अपमान करते है तो हर एक संभवता, असंभव त हम पहला सथान नहीं देते है टोंष एक ऐसा देश है जहांके लोग कभी भी पहला स्थान Dieu हमेशा समस्या हमेशा कर्ज, हमेशा जादुर्टन, हमेशा जादुर्टन, हमेशा दुश्रात्मा चाहिए, क्यों? You dishonor God, You never give the first place, We need to give the first place, There are three areas where people dishonor God, Number one, They never give the first place to the time, Number two, They never give the first place to the treasure, Number three, They never give the first place to the talents, We dishonor God, We dishonor in the time of God, We dishonor in the money of God, We dishonor in the qualities of God, अपने गुनों में भी हम परमेश्यक अप्माद करें, This Monday, The Holy Spirit is calling you, All the impossible possible, सारी अशंभव का संभव होगी, When you come out from the dishonor, आप अनादर से बाहर निकल कराएं, Give the first place to God, और आप पहला स्थान परमेश्यक दें, पहला समय परमेश्यक दें, First place to your treasure, First place to your qualities, So second secret, What makes possible to impossible, Number one, This will be me, Number two, Dishonor, Third and final, The book of John, What the third area, Which makes possible to impossible, The book of John, Chapter 20, And verse 27, John chapter 20, verse 27, So we read it, Number one, Disobedient, Dishonor, Number three, Disbelieve, These are the three areas, Which make every possible, Becoming possible, Jesus said, Don't be unbelieving, Be a belief, Third important secret, You have to, Come out from the disbelief, India is the country, Where we come, People never believe, We need to believe three things, Number one, His promise, Number two, His prophecy, Number three, His word, His word, He has given us, To believe three things, Bible is the promise of God, Bible is the prophecy of God, Bible is the covenant of God, When we believe the whole, Promise and prophecy and the covenant, That we promise you, That we promise you, This Monday, Every possible, Became a possible, It will never become impossible, When you come, From the disobedience, This honor, And this place, Those who are living, Those who are living in the three areas, Come to His presence, Accept your favor, I will promise you, Every impossible, Became a possible, Celebrate, Lord Heavenly Father, Once we come, To the name of Jesus, Thank you for the second, Monday of the third month, Thank you for the great promise, Impossible became a possible, God is the God, Who makes every impossible, To pass away, I pray for the people, Those who are living in the impossible, Because of the disobedience, Because of the dishonor, Because of the disbelief, As a problem of God, I break this power, In the name of Jesus, Every disobedience, The spirit of disobedience, Every spirit of dishonor, Every spirit of disbelief, Leave my people, In the name of Jesus, Let them obey, Let them honor, Let them believe, Let them make every impossibility possible, Thank you Lord, This morning, You are filling their heart, With the spirit of obedience, With the spirit of honor, With the spirit of belief, And today onwards, Every impossible situation, Is going to become impossible, Bless the Lord, In Jesus name, Everybody say Amen, Amen, ऐदी आप नाकपूर, चेना वार वाज़ी आसपास, रहते हैं, और येश्व मसी के बारे में, अधिक जानना चाते हैं, तो आप हमारे साथ, हर रइवार की अराद्ना में, सहबहागी हो सकते हैं, हमारी रईवार की अराधनाएं इस प्रकार है सुबह साड़े च्छे बजे से साड़े आठ बजे तक इंगलिश अराधना सुबह साड़े आठ बजे से साड़े ग्यारा बजे तक मराठी अराधना सुबह साड़े ग्यारा बजे से धाई बजे तक हिंदी अराधना हमारा पता है त्रियेक्ता जिविजोती संगती, विकास भवन, कोराडी रोड, मानकापूर, नाकपूर अधिक जानकरी के लिए आप इन नमबरों पर हमचे संपर कर सकते हैं हमारा इमेल आईडी है livingtruth333 at rate gmail.com प्रभु आप सब को आशीश दे झाल